जब से फ्रेंड्स मैंने ये ज़ोमैटो पे अपना काम स्टार्ट किया है ना, तब से मुझे ऐसा लगता है कि ना cake का काम बहुत आसान हो गया है, क्योंकि कोई भी ऑर्डर आता है ना तो मेरे माइंड में आजकल चलता है कि bakery की तरह डिज़ाइन बना देते हैं। पहले ऐसा होता था कि कुछ सोचना होता है कि क्या बनाना है, हाफ़ के जी cake में भी कई बार ऐसा होता था बहुत डिज़ाइनिंग देने की कोशिश करते थे। अब आजकल तो बड़ा सिंपल हो गया, ऐसा लग रहा है मुझे ना जैसे bakery के cake से बड़ा प्यार सा हो गया है। तो मेरा मन करता है मैं हर डिज़ाइन को ना, अगर क्लाइंट मतलब स्पेसिफिकली कुछ नहीं बोले तो मेरा मन करता है कि मैं हर डिज़ाइन को ना बिल्कुल bakery की तरह बना दूँ। तो यहाँ पे आज मैं आपको आज की वीडियो में मैं आपको चार केक्स दिखाने वाली हूँ, आपको बताना है आपको कौन सा अच्छा लगा। So this is day nine of my vlog series. तो I welcome you all. जो भी मेरे नए फॉलोअर्स हैं या पुराने हैं, सबका मैं बहुत वार्म welcome करती हूँ। तो my self साक्षी, जो यहाँ पे इस पेज पे मैं आपके लिए लेकर आती हूँ वीडियोस, बहुत हेल्पफुल रहती हैं जो बिगनर्स के लिए भी। मैं अपनी डेली रूटीन भी शेयर करने की कोशिश करती हूँ कि मैंने आज के दिन में कितने केक्स बनाए। एंड मोर ओवर अभी तो मैंने ज़ोमैटो सीरीज स्टार्ट की हुई है, जो भी मेरा रहेगा मुझे उससे फ़ायदा होगा नहीं होगा मुझे नहीं पता। जो मेरा जैसे डेज़ रहेंगे मैं आपके साथ बिल्कुल एज it is share करूँगी और उसका सारा प्रोसेस भी मैं डेफिनेटली आपके साथ शेयर करूँगी। तो ये सबसे पहले मैंने बनाया था ब्लूबेरी cake, जिसमें मैंने ग्लेज लगा के थोड़ी सी फिलिंग ऐड कर दी थी। और ये जब से मैंने ये ज़ोमैटो पे लॉगिन किया है तब से मेरे पास जब भी टाइम रहता है ना, मैं कुछ चॉकलेट की गार्निशिंग बना लेती हूँ। लाइफ सेवर हो जाती है अगर इंस्टेंट आपके पास ऑर्डर आता है तो आप गार्निशिंग लगा के दे सकते हो। और वाइट बना के रखी हैं, कुछ मैंने डार्क भी बना के रखी हैं। तो ये सेकेंड cake था बटर स्कॉच था, इवन थर्ड भी बटर स्कॉच ही था। और इनमें से कोई भी ऑर्डर ज़ोमैटो का नहीं था, ये सारे मेरे लोकल ऑर्डर्स थे। तो इसको मैंने क्लासिक रखा और ये भी मैंने कर दिया। फिर मुझे लगा कि कहीं ये ना हो कि मैं अपने पुराने होम बेकर्स वाले cake भूल नहीं जाऊँ, तो मैंने कहा लास्ट cake को मैं उस तरह से डेकोरेट कर देती हूँ। तो ये वन के जी था, ये भी ब्लूबेरी फ्लेवर में ही था। तो ये किसी बॉय का था, तो मुझे फिर थोड़ा सा बॉयज़ वाला लुक देना था, पर मोर ओवर क्लाइंट ज़्यादा पैसे नहीं दे रहा था कि मैं कुछ और डिज़ाइनिंग करूँ, तो क्रीम में ही रखना था। और मैंने इसको सेट करना स्टार्ट कर दिया। और कई कई बार ऐसा होता है ना, आप कितनी क्रीम लगा लो साइड से cake दिखाई देता रहता है। तो मैं यहाँ पे फिर मैंने इसको साइड से थोड़ा सा कट ही कर दिया था सीज़र से, और उसके बाद फिर मैंने इस पर वापस से क्रीम लगाई तो ये अच्छे से सेट हो गया था। तो मैंने बॉय था तो मैंने सोचा थोड़ा शेड्स ऑफ ब्लू में cake बना देते हैं। तो मैंने फिर तीन नोज़ल्स ली थी, इवन दो ही ली थी। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा डार्क किया और नूर की एन वन नोज़ल से मैंने पहले शेल्स बनाए, फिर 195 नंबर नोज़ल से बनाए, मतलब तो थोड़ा सा कलर को लाइट डार्क कर रही थी, और फिर रोजेट बना दिए और नीचे भी शेल बना दिए। सो ये था मेरा लास्ट cake. तो I hope आज के केक्स आपको अच्छे लगे होंगे। सारे छोटे हैं, कोई हाई फाई डिज़ाइनिंग वाले केक्स आज के दिन में मेरे नहीं थे। मेरे जो केक्स हैं मैं आपको वही दिखा रही हूँ। सो I hope आपको आज का व्लॉग अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो लाइक शेयर ज़रूर कर देना। And thank you so much for watching. Bye bye and take care.